यामा की F G S V four का हम काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं और अभी तक यामा की तरफ से इस बाइक का कोई भी ऑफिशियल अपडेट आया नहीं है। हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये बाइक दिसंबर तक मार्केट में लॉन्च हो जाएगी, लेकिन यामा ने अभी तक इस बाइक का कोई भी अपडेट शेयर नहीं किया है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे F G S V four के बारे में कि आखिर ये बाइक मार्केट में कब तक आएगी, क्या इस बाइक का प्राइस होगा, कैसे बाइक के अंदर फीचर्स आएंगे, यामा इस बाइक के अंदर क्या क्या चेंजेस कर सकती है। यामा की F G S V three Indian two wheeler market में 150 सीसी नेकेड स्पोर्ट्स सेगमेंट के अंदर one of the best bike है, जिसकी माइलेज सबसे बेस्ट है। बाइक का पावर टू वेट रेशियो भी काफी अच्छा है, क्योंकि अपनी सेगमेंट के अंदर बाइक काफी लाइट वेट भी है। और F G S V three का सबसे बेस्ट पार्ट ये भी है कि इस बाइक के इंजन रिफाइनमेंट और इंजन रिलायबिलिटी भी काफी अच्छी है। सो बाइक के अंदर माइलेज काफी अच्छी मिल जाती है, फिफ्टी फाइव के एम पी एल के आसपास की बाइक के अंदर माइलेज है। बाइक के अंदर फीचर्स भी अच्छे हैं, इंजन रिलायबिलिटी और माइलेज भी काफ़ी अच्छी है, कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा है। लेकिन फिर भी इस बाइक के अंदर एक सबसे बड़ी कमी पावर की है, क्योंकि अपनी सेगमेंट में बाइक सबसे लीस्ट पावरफुल है और बाइक की हेडलाइट का इल्यूमिनेशन भी उतना अच्छा नहीं है। और यामा ने F G S V three को काफ़ी टाइम से अपग्रेड भी नहीं किया है। F G S V three को मार्केट में आए हुए काफ़ी टाइम भी हो गया है। सो इसी वजह से Yamaha F G S V four को तो डेफिनेटली मार्केट में लेके आएगी, क्योंकि यामा ने आर वन फाइव वी थ्री को आर वन फाइव वी फोर के अंदर अपग्रेड कर दिया है और M T fifteen version two point two के अंदर भी काफ़ी सारे चेंजेस कर दिए हैं। सो इसी वजह से F G S V four को भी यामा डेफिनेटली मार्केट में लेके आएगी। और चेंजेस के बारे में बात करें तो इस बाइक के अंदर सबसे पहले हमें इंजन के अंदर चेंज देखने को मिल सकता है। करंटली बाइक के अंदर 149 सीसी का four stroke single cylinder air cooled two valve engine है, लेकिन जो F G S V four आएगी उसके अंदर हमें टू वाल्व्स की जगह पे फोर वाल्व्स देखने को मिलेंगी और इसी वजह से बाइक की मैक्सिमम पावर आउटपुट 15 पी एस के आसपास देखने को मिल सकती है और बाइक की टॉर्क आउटपुट 14 न्यूटन मीटर के आसपास होगी। लेकिन बाइक के अंदर वही same five speed gear box होगा। सो टू वाल्व्स की जगह पे फोर वाल्व्स अगर बाइक के अंदर आती हैं तो परफॉर्मेंस काफी अच्छी हो सकती है, क्योंकि बाइक काफी लाइट वेट है सेगमेंट में, इसी वजह से इसका इनिशियल एक्सेलरेशन और पिकअप भी काफ़ी अच्छा रहता है। और फोर वाल्व्स अगर बाइक के अंदर आ जाएंगी तो इस बाइक की परफॉर्मेंस और भी ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। हालांकि बाइक की टॉप एंड परफॉर्मेंस उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है, क्योंकि परफॉर्मेंस में इस बाइक का सबसे best part mid end performance ही है। सो बाइक के अंदर टू वाल्व्स की जगह पे फोर वाल्व्स होंगी, जिसकी वजह से बाइक की पावर आउटपुट भी बढ़ेगी और उसकी वजह से बाइक की परफॉर्मेंस भी थोड़ी सी अच्छी देखने को मिलेगी। सेकंड चेंज इस बाइक के अंदर होगा सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट। अभी जो इस बाइक के अंदर हेडलाइट है उसकी जगह पे हमें एक नई एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को मिलेगी और साथ ही बाइक की हेडलाइट के काउल का डिजाइन भी नया होगा। हेडलाइट का डिजाइन काफी हद तक जो मॉडल ब्राजील के अंदर लॉन्च हुआ है एफ जी सिक्सटीन उसके जैसा देखने को मिल सकता है। सो बाइक के अंदर एक नई एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट आ जाएगी जो एम टी फिफ्टीन के अंदर है, जिसकी वजह से हेडलाइट का इल्यूमिनेशन भी अच्छा देखने को मिलेगा। और साथ ही बाइक के अंदर हमें एक नया इंस्ट्रूमेंट कंसोल भी देखने को मिलेगा, जो साइज में भी ओल्ड इंस्ट्रूमेंट कंसोल से ज्यादा बड़ा होगा और उसके अंदर फीचर्स भी थोड़े से और अच्छे देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर स्मार्टफोन कनेक्टिविटी, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाले फीचर्स भी देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट चेंज इस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा हमें टैंक श्राउड्स के अंदर और बाइक के फ्यूल टैंक के अंदर। बाइक के अंदर अभी भी काफी अच्छा मस्कुलर फ्यूल टैंक है, लेकिन टैंक श्राउड्स का डिजाइन हमें नया देखने को मिलेगा, यानी कि बाइक के जो साइड पैनल्स हैं उनके अंदर नया डिजाइन आएगा और साइड से देखने में बाइक थोड़ी सी और ज्यादा एग्रेसिव लगेगी। और नेक्स्ट चेंज बाइक के अंदर देखने को मिलेगा कि इसके अंदर न्यूली डिजाइन बॉडी ग्राफिक्स और न्यू कलर स्कीम भी आएगी। बाइक के अंदर हमें नए कलर्स देखने को मिलेंगे, नए ग्राफिक्स भी देखने को मिलेंगे। बाइक के अंदर वही सेम एम टी वाली ही एलईडी टेल लाइट होगी, सिंगल पीस ग्रैब रेल होगा, सिंगल पीस सीट होगी, फ्रंट और रियर में वही सेम डिस्क ब्रेक्स होंगी, जिनके साथ में वही सेम सिंगल चैनल एबीएस होगा। बाइक की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, इसीलिए इसके अंदर डुअल चैनल एबीएस आने के तो कोई चांस नहीं है। सो टू वाल्व्स की जगह पे four valves, LED projector headlight, newly designed instrument console, newly designed side panels, new graphics और न्यू कलर्स, ये सभी बाइक के अंदर चेंजेस होते हैं तो इसका प्राइस भी बढ़ेगा। बाइक का एक्स शोरूम प्राइस तीन से पाँच हज़ार रुपये के आसपास बढ़ेगा और बाइक का जो टॉप मॉडल होगा उसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास होगा और जो बाइक का स्टैंडर्ड मॉडल होगा उसका एक्स शोरूम प्राइस एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास होगा, one lakh twenty five thousand के आसपास। और बाइक का ऑन रोड प्राइस one lakh fifty thousand से लेके वन लाख फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास होगा। अब फाइनली ये बात करते हैं कि ये बाइक आखिर मार्केट में आएगी कब तक। तो देखो यार, यामाहा से एक्सपेक्टेशंस तो हमारी यही थी कि ये बाइक दिसंबर तक मार्केट में आ जाएगी, लेकिन यामाहा इस बाइक को अब 2023 में लेके आएगी, क्योंकि अभी तक यामाहा ने इस बाइक का कोई भी ऑफिशियल अपडेट तो शेयर नहीं किया है। सो इसी वजह से 2022 में तो इस बाइक के लॉन्च होने के कोई भी चांस नहीं है, क्योंकि अभी दिसंबर का महीना ही बच गया है और उसमें तो ये बाइक अभी नहीं आने वाली। सो यामाहा अब FZS V4 को जनवरी से लेके मार्च के बीच में लेके आएगी और 2023 में यामाहा अपनी सबसे पहली बाइक FZS V4 को ही लेके आ सकती है, क्योंकि यामाहा की तरफ से अभी कोई नई बाइक तो नहीं आने वाली। यामाहा अपनी FZS V3 को ही अपग्रेड करके FZS V4 को लेके आएगी। सो ये थी सारी डिटेल्स यामाहा की FZS V4 के बारे में जो 2023 के स्टार्टिंग में आएगी और बाइक का एक्स शोरूम प्राइस एक लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास होगा। अगर आप FZS V4 का वेट कर रहे हो तो comment बॉक्स में ज़रूर बताना। सो इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.